तो hello friend, welcome to technical Labhera YouTube channel. Friends, हम आपको इस आर आई जी के बारे में कुछ जानकारी देने वाले हैं। और फ्रेंड्स जो है, पहले मैंने कई सारी वीडियो इस आर आई जी के ऊपर बना दी हैं, किस तरह से live recording करना है और किस तरह से इसको मिक्सर से यूज करना है। लेकिन फिर भी काफ़ी कमेंट आ रहे हैं कि इससे मतलब ये जो ये हेडफोन है इससे आवाज़ आती है या नहीं आती है, <clears throat> recording के समय इससे हेडफोन वाले स्विच से आवाज़ आती है या फिर किस तरह से इससे recording करनी है, पूरा सेटअप बताइए। लोग व्हाट्सएप पे मुझे बार बार परेशान करते हैं, तो इसके लिए वैसे कोई बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, आप खूब कमेंट कीजिए और जित आप चाहें व्हाट्सएप से जो भी जानकारी आपको पूछना है पूछ लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन मैंने सोचा क्यों ना आपको एक बार फिर से दोबारा इसको बता दिया जाए सही से कि किस तरह से आपको कनेक्ट करना है, क्योंकि इसकी वीडियो जो है और कई और भी चैनल पे मिल जाएंगी कि इस तरह से आपको कनेक्ट करना है, लेकिन वो है जल्दी जल्दी बता के भाग जाते हैं और आपको सॉल्यूशन पूरा नहीं मिल पाता है। तो दोस्तों वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, मैं आपको जो है पूरी जानकारी दूंगा बिल्कुल सही तरीके से कि आपको किस तरह से कनेक्ट करना है। इसी वीडियो में आप पूरा सीख जाएंगे और कोई दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इस वीडियो को देखने के बाद, ठीक है, कि किस तरह से आपको iRig से live प्रोग्राम करना है, फेसबुक पे करना है, यूट्यूब पे live करना है, इंस्टाग्राम पे live करना है, जहाँ भी live चलाना चाहते हैं वहाँ भी वहाँ पर ये live करेगा, ठीक है। और तो वीडियो को ज़्यादा ना बढ़ाते हुए चलिए चलते हैं सीधे टॉपिक की ओर। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये मेरे पास कुछ जैक हैं, ये स्प्लाइटर है और ये केबल है, ठीक है, और ये आर आई जी है, दो डिवाइस हैं आर आई जी की मेरे पास, ये मिक्सर। और चलिए इन्हीं चीज़ों से live हो जाता है और किसी की ज़रूरत नहीं पड़ती वगैरह की। तो मैं आपको दिखा दूं कि अगर आपको इस तरह की लीड है आपके पास, ठीक है, एक है six six point three five M M का जो है पिन है, और दूसरी ये है, क्या नाम है इसको, क्या बोलते हैं, जो टीवी में लगती है उस तरह का, ठीक है। तो इसको अगर आउटपुट में लगाएंगे तो इस तरह से लगेगा ये, ठीक है। और अगर हेडफोन वाले में लगाएंगे तो ये इस इस तरह का एक आएगा कन्वर्टर और एक इस तरह का कन्वर्टर ला, लाना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर आपने केबल है ऐसी तो तो आपको लेनी चाहिए, वरना इस केबल को आप हटा दीजिए, इस केबल से आर आई जी रिकॉर्ड करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अगर इस केबल इस तरह की है तो आप हेड मतलब आउटपुट से लगा सकते हैं, आउटपुट से लगाना है और वॉल्यूम बहुत कम रखना पड़ेगा, ठीक है। जो बड़े मिक्सर होते हैं उनमें आपको आउटपुट से बिल्कुल ही नहीं लगाना है प्रोग्राम रिकॉर्डिंग के लिए, ठीक है।
बिल्कुल आप अगर live कर रहे हैं, live recording कर रहे हैं, तो आपको आउटपुट से लगाना ही नहीं है बड़े मिक्सर से। ये तो छोटा है, इससे हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बड़े जो मिक्सर होते हैं, जो बड़ा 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 प्रोग्राम चलता है, जागरण वगैरह, उनमें आउटपुट से आप नहीं लगाएंगे, वरना आपका आर आई जी है ख़राब हो जाएगा, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आ गई। इस केबल को मैं हटा देता हूँ। दूसरी जो केबल है वो इस ये है, मैंने इतनी लंबी ये है केबल इसलिए बनाई है कि मैं जो है live recording करता हूँ, जागरण वगैरह में प्रोग्राम को live recording करता हूँ, तो ये काफ़ी पब्लिक तक दूर तक पहुँच जाती है। इस हिसाब से मैंने ये लंबी केबल बनाई है। तो मैं क्या करता हूँ, आपको क्या करना है, देखिए आपको वहाँ पर मिक्सर जो है होगा, अगर आप, अगर आप जैसे live जागरण में रिकॉर्डिंग कर रहे हैं, ठीक है, अगर अपने होम पे कर रहे हैं तो, तो कोई बात नहीं है, आप इससे भी कर सकते हैं, क्या नाम है, आउटपुट से भी कर सकते हैं, तो इसका आउटपुट आप कंट्रोल रख सकते हैं, ठीक है, अपने अपने हिसाब में। लेकिन अगर जागरण में होगा तो आउटपुट आपके कंट्रोल में नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर जितनी आवाज़ होगी वो दोनों को मेंटेन रखना पड़ेगा, वो खुद जो ऑपरेटर होगा वहाँ का वो अपने हिसाब से रखेगा, ठीक है। और तो वहाँ पर आपको क्या करना है, सीधे इसको, ये जो है सिक्स पॉइंट फाइव एम एम का, सीधे उसको हेडफोन वाले में लगा देना है। आपको कोई सेटिंग नहीं करनी है वहाँ जाके, कोई भी सेटिंग नहीं करनी है, ठीक है। तो आपको क्या करना है, सीधे ये इस तरह का बॉल फ़ोन लिखा हुआ होगा, ये फ़ोन, किसी में फ़ोन होता है, किसी में हेडफोन लिखा होता है, किसी, और उसका ये एक कंट्रोल दिया होगा, वॉल्यूम कंट्रोल पास में ही, हेडफोन के पास में ही वॉल्यूम कंट्रोल। तो आपको उनके उनके मिक्सर में जाना है, सीधे इसको अपनी इस लीड को लगा देना है। और लीड को लगाने के बाद सबसे पहले आपको जो वॉल्यूम है हेडफोन वाला वो ज़ीरो रखना है, ठीक है। उसके बाद ये जो दूसरा सिरा बचा three point six point three M M का, three six point three five M M का, इसको क्या करेंगे हम, इसको क्या करेंगे, आर आई जी में लगा देंगे, ठीक है। आर आई जी के ये मोटे वाले होल में लगाना है, इस वाले में देखना, देख सकते हैं आप एक बार, इस वाले होल में लगाना है जो मोटा होल है। आप बार बार कमेंट करते हैं कि इधर लगेगा आर आई जी या मतलब या इधर लगेगा, तो ये आप कमेंट करते हैं बार बार। तो मैं बता रहा हूँ इसमें लगाना है, और जो हम हेडफोन से लेंगे उसका दूसरा सिरा जो बचेगा वो इसमें लगाना है, ठीक है। इस तरह से इसमें लगा देना है। अब हमारे पास दो दो आउटपुट बचे, एक तो ये बचा three point six five M M का और एक ये बचा। तो इसमें हम ये हेडफोन लगाने के लिए होता है, ठीक है, इस तरह से। लेकिन कुछ लोग ये कमेंट करते हैं कि क्या हम अगर मिक्सर अपना चालू करके इसमें जो live recording कर रहे होंगे तो यहाँ से आवाज़ आएगी। तो दोस्तों मैंने दोनों की दोनों चेक कर लिए, मैंने सोचा शायद एक में नहीं आ रही है दूसरे में आ रही होगी, और दोनों डिफरेंट जगह से मंगाए हुए हैं और डिफरेंट प्राइस हैं। ये लगभग साढ़े आठ सौ का मंगाया हुआ है और ये साढ़े चार सौ का। तो इसकी जो क्वालिटी है थोड़ी ख़राब है, इसकी क्वालिटी बहुत बेटर बेटर लगी है मेरे लिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा दोनों का ही। और आपको बता दूं तो मैंने ये चेक किया तो इसमें रिकॉर्डिंग की जो प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हैं उसकी आवाज़ नहीं आती है, ठीक है दोस्तों, उसकी आवाज़ नहीं आती है हम जो प्रोग्राम रिकॉर्ड करते हैं। लेकिन इसमें ये किस लिए है, अगर हम ये फ़ोन है, ठीक है, हमारे पास, इसको इधर लगा दिया फ़ोन में, फ़ोन में लगाने के बाद अगर हम इसमें कोई गाना मतलब मतलब प्ले करते हैं फ़ोन में, फ़ोन में प्ले करते हैं, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। फ़ोन में अगर कोई गाना प्ले करते हैं तो वो आवाज़ हम इसमें सुन सकते हैं। जैसे हमने live recording की, ठीक है, और उसी समय समय हमने प्रोग्राम में इसे हटाना नहीं पड़ेगा, ये लगा हुआ है लीड हमारे कान में लगा लिया, ठीक है। live recording की, रिकॉर्डिंग एंड की, उस जब जैसे ही रिकॉर्डिंग एंड हुई हमने सेव किया और उसको प्ले किया तो इधर तो नहीं बजेगा वो जाकर वापस, लेकिन ये कानों में आपके बजेगा, ठीक है, इसके थ्रू होकर आपके कानों में बजेगा, यहाँ से इधर जाके आपके कानों में बजेगा। तो ये फ़ोन से जो आती है वो आवाज़ यहाँ हेडफोन में देता है सुनाई, लेकिन जो यहाँ से आएगी वो आवाज़ आपकी हेडफोन में सुनाई नहीं देगा, ठीक है। मैंने दोनों में चेक किया है इसीलिए, तो ये तो आपका क्लियर हो गया। अब रिकॉर्डिंग की बात यह है, चलिए इसे साइड में करता हूँ। अब आपको बता दूँ एक बार मैं फिर से, देखिए ये तो हेडफोन मतलब हमने फ़ोन से ले ली, ठीक है, जो फ़ोन वाला हमारा होल है यहाँ से हमने आउटपुट ली और इसमें लगा दिया, ठीक सीधे, और ये हमारा लगा दिया इधर फ़ोन के हेडफोन में। कनेक्शन हमारा पूरा ओके हो गया एक बार। अब हमें चेक करना है कि हमारा मतलब पहले हम अगर यहाँ करेंगे तो, तो अपने सीधे हेडफोन से चेक कर लेंगे। अगर हम live प्रोग्राम में चेक कर मतलब कर रहे हैं तो किस तरह से चेक करना है, वहाँ पर कैसे सुनेंगे कि आवाज़ सही आ रही है नहीं आ रही है। तो इसको सबसे पहले हम जीरो जीरो डी बी पे रखेंगे, बिल्कुल जीरो जीरो डी बी पे नहीं, मतलब वॉल्यूम ही जीरो कर देंगे, बिल्कुल बंद कर दिया हमने वॉल्यूम, ठीक है। वॉल्यूम बंद करने के बाद हमें क्या करना पड़ेगा, इसमें एक ऐप डाउनलोड करना पड़ता है, ठीक है। एक ऐप है, क्या नाम है, ऑडियो रिकॉर्डर का। उस ऑडियो रिकॉर्डर का जो ऐप है उसको डाउनलोड करेंगे हम, फिर उसमें क्या करना है, हमें रिकॉर्डिंग ऑन करना है। रिकॉर्डिंग ऑन करने के बाद जैसे जैसे हम इसमें वॉल्यूम बढ़ाएंगे इस तरह से, वैसे वैसे उसमें सिंबल ऊपर को उठना स्टार्ट हो जाएगा। तो वहाँ पर जब अगर हम अधिक करेंगे तो वहाँ सिंबल डिफरेंट कलर का हो जाता है, लगभग आधे में चल रहा है तो वहाँ पर आवाज़ आपकी फिट आएगी बिल्कुल। तो उस तरह से आप इसको चेक कर सकते हैं और वहीं पर इसे इस तरह से वॉल्यूम को छोड़ देना है और उनसे प्रोग्राम वालों से कह देना है कि आपको इस वॉल्यूम को नहीं छेड़ना है और आप पूरी live recording कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। live चलाएं या live recording करें, आवाज़ आपकी बिल्कुल साफ जाएगी, ठीक है, बिल्कुल साफ आवाज़ जाएगी, एक संग नहीं फटेगी, कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो दोस्तों देख सकते हैं आप इस तरह से इसमें जो है सिंबल चल रहे हैं, देखिए आवाज़ के साथ साथ। और अगर हमें इस लीड को लगाने के बाद इसमें फ़ोन में इसी तरह के सिंबल यहाँ तक आ रहा है तो ठीक है, यहाँ से थोड़ा डाउन रखना है, ठीक है। म्यूजिक के साथ लगभग यहाँ आधा जो डिस्प्ले है इसमें आधे तक जो आ रहे हैं सिंबल यहाँ तक अभी चल रहा है, इतने तक यहाँ तक आवाज़ रहने देने हैं। और इसके बाद हमें देख लेना है कि ठीक है, और इसके बाद यहाँ से इसे इसे सेव करना या मत करना, कैंसिल करके, और हमें तुरंत ही आपने क्या करना है, ओपन कैमरा पे चले जाना है। देखिए ये है हमारा ओपन कैमरा, और ओपन कैमरा में जाकर वीडियो रिकॉर्ड कर लेनी है, ठीक है। इस तरह से वीडियो रिकॉर्ड कर लेनी है ओपन कैमरा में। और इसमें आपको बता दूं, ओपन कैमरा में आपको एक्सटर्नल माइक सेलेक्ट कर लेना है पहले ही, जिसकी वीडियो पहले से ही मैंने बना रखी है, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप देख सकते हैं कि इस तरह से आपको ओपन कैमरा चलाना है, ठीक है। और आप अपनी प्रोफेशनल तरीके से ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।